हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम Dr.Gajendra purohit है। CSIR NET Dec 2023 का Score card आ चुका है। सभी स्टूडेंट्स को Score card से आइडिया लग जाता है कि उनका जो CSIR NET है वो क्रैक हो रहा है या नहीं हो रहा है। मैंने इस पे एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या हो सकती है, इस पे एक वीडियो अपलोड किया है। अगर आपने नहीं देखा है तो यार आप यहाँ पे जाके जो थंबनेल दिख रही है ये वाला वीडियो या आईटेप पे जाके आप देख सकते हैं। आज मैं आपके सामने बताऊंगा कि अगर आपका Score card में मार्क्स कम आ रहे हैं तो यार आपको क्या करना चाहिए। बहुत सारे बच्चों का रहता है कि सर मेरे जो मार्क्स है, मैंने दूसरा अटेम्प्ट था सर, इतना अच्छा नहीं कर पा रहा हूँ, तो क्या मुझे CSIR NET exam देना चाहिए या ऑल्टरनेट ऑप्शंस मेरे पास क्या होने चाहिए। मतलब घर वाले बोल रहे हैं कि तू दूसरा कुछ कर ले, बी एड कर ले या कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर ले या तू ये कर ले, तो लाइक कहने कहीं कन्फ्यूजन की स्थिति स्टूडेंट्स के पास रहती है। तो आज मैं इस वीडियो के माध्यम से बताना चाहूँगा कि अगर आप CSIR NET की तैयारी कर रहे हैं तो आपके पास क्या-क्या ऑप्शन और आप क्या कर सकते हैं, और क्या आपको CSIR NET की जो नेक्स्ट अटेम्प्ट है आपको देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए ना। भाई आप दो अटेम्प्ट दे दिए या तीन अटेम्प्ट दे दिए फिर भी अच्छा Score नहीं कर पा रहे, तो यार आपको क्या करना चाहिए। क्लियर है? तो यार यही सब बातें इस वीडियो के माध्यम से बताने की कोशिश करूंगा। तो सुन शुरू करते हैं। इसमें अगर आप CSIR NET की तैयारी कर रहे हैं तो पहला ऑप्शन यहाँ पे सेट एग्जाम होता है। मतलब काफी सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो कि CSIR NET की तैयारी मेरे साथ कर रहे थे और इतना अच्छा Score नहीं कर पाए, तो साथ साथ में उन्होंने सेट एग्जाम दिया, जैसे राजस्थान में सेट एग्जाम हुआ, गुजरात में हुआ, महाराष्ट्र में हुआ, वेस्ट बंगाल में होता है, कर्नाटक में हुआ, तेलंगाना में हुआ, उत्तराखंड में हुआ, जम्मू कश्मीर में हुआ, अलग-अलग स्टेट में अलग-अलग सेट एग्जाम्स कंडक्ट होती रहती है, स्टेट एग्जाम कंडक्ट कराती रहती है। और बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिनका net exam क्रैक नहीं हुआ, पर कहने के उन्होंने सेट एग्जाम क्रैक कर दिया। अगर आप भी ऐसे स्टूडेंट में हैं तो प्लीज मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। स्टूडेंट, सेट एग्जाम का जो सिलेबस होता है वो ऑलमोस्ट CSIR NET exam का ही होता है। अगर आप CSIR NET exam की तैयारी कर रहे हैं तो जितना भी सिलेबस है उसके previous year question almost SET exam में पूछे जाते हैं। सेट एग्जाम का जो लेवल होता है वो net exam से थोड़ा कम होता है। इसकी एलिजिबिलिटी की बात करें तो सुन, अगर आप राजस्थान सेट एग्जाम क्वालिफाई करते हैं तो आप राजस्थान में किसी भी कॉलेज में असिस्टेंट प्रोफेसर बनने के लिए एलिजिबल होते हैं या पीएचडी आप कर सकते हैं। अगर आप net exam क्वालिफाई करते हैं इंडिया लेवल पे आप किसी भी यूनिवर्सिटी में असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए एलिजिबल हैं या फिर आप वहां से पीएचडी भी कर सकते हैं। तो सुनिए, यहाँ पे बेसिक डिफरेंस होता है। तो जो भी स्टूडेंट net exam की तैयारी कर रहा है और किसी वजह से उसका Score कम हुआ तो उसको अपने स्टेट का जो सेट एग्जाम है उसको जरूर देना चाहिए। और स्टूडेंट जितने भी प्रीवियस ईयर पेपर है, जैसे मान लीजिए महाराष्ट्र सेट एग्जाम के लास्ट दो तीन साल में जो पेपर हुए हैं, या फिर गुजरात सेट, अगर आप गुजरात के तो गुजरात सेट के जो पेपर हुए हैं, या राजस्थान के, आप जिस भी स्टेट के उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखिए और उनको आप सॉल्व करने की कोशिश करिए। और जैसे ही सेट का नोटिफिकेशन निकलता है आप जरूर फॉर्म भरिएगा, क्योंकि कुछ स्टेट ऐसे हैं जहां पर सेट का हर साल नोटिफिकेशन निकलता है, कुछ स्टेट ऐसे भी हैं जहां पर सेट का नोटिफिकेशन नहीं निकलता है।
मुझे बताइएगा कमेंट करके कि ऐसे कौन-कौन से स्टेट है जहां पर सेट का नोटिफिकेशन नहीं निकलता है और ऐसे कौन-कौन से स्टेट है जहां पर सेट का हर साल नोटिफिकेशन निकलता है। जैसे राजस्थान में दो हज़ार I think तेरह में निकला था, उसके बाद फिर अभी निकला है, तो आने वाला जो है वो शायद मुझे लगता है कि थोड़ा टाइम बाद निकलेगा, पर नई गवर्नमेंट आई तो हो सकता है कुछ अच्छा ये लोग करें। तो अगर आप net exam की तैयारी कर रहे हैं और अच्छा स्कोर नहीं कर पाए तो आपके पास सेट एग्जाम यहाँ पे एक तरह का ऑप्शन होता है। इसमें मैंने पूरा डिटेल वीडियो बना रखा है कि इसका पैटर्न क्या होता है, तो आप जाके देख सकते हैं। सो नेक्स्ट बात करते हैं कि आप अगर net exam की तैयारी कर रहे हैं और किसी वजह से net exam क्रैक नहीं हो रहा है, और क्योंकि नेट कोई डिग्री कोर्स तो है नहीं, तो कहने के पेरेंट्स का रहता है कि यार तुम बीएड कर लो, तो मैं सभी स्टूडेंट से निवेदन करूंगा कि ऐसा कोई ऑप्शन आपके पास बन रहा है तो यार आपको बीएड ज्वाइन कर लेना चाहिए, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, क्योंकि बहुत सारे कॉलेजेस ऐसे भी होते हैं जहां पर इतना ज़्यादा जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है और आप टाइम मैनेजमेंट करके अपना net exam की तैयारी साथ साथ में बीएड के कर सकते हैं। क्योंकि अगर आप दो अटेम्प्ट से लगातार net exam की तैयारी कर रहे हैं तो ऑलमोस्ट आपके कंसेप्ट तो क्लियर है, बस आपको थोड़ा सा उसको रिवाइज करना है और साथ साथ में आप अपनी डिग्री भी कंप्लीट कर लेंगे। पेरेंट्स को भी कोई टेंशन नहीं है, आपके पास भी एक बैकअप ऑप्शन बन गया, क्योंकि ये एजुकेशन से रिलेटेड ही डोमेन है। भैया अगर आप यहाँ पे बीएड क्वालिफाई करते हैं तो आप टीजीटी पीजीटी एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं। और अगर आप पीजीटी की बात करें, टीजीटी और पीजीटी का जो सिलेबस होता है वो कहने के इलेवन ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन लेवल का होता है, और कुछ में तो पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल का भी पूछा जाता है। जैसे राजस्थान के अंदर अगर आप फर्स्ट ग्रेड स्कूल टीचर की तैयारी करना चाह रहे हैं मैथमेटिक्स सब्जेक्ट के साथ, तो वहां पे पीजी लेवल का भी पूछा जाता है और यूजी लेवल का भी पूछा जाता है, मतलब बीएससी लेवल का भी पूछा जाता है। तो अगर आप net exam की तैयारी कर रहे हो और आपके पास बीएड की डिग्री है, फर्स्ट ग्रेड पीजीटी के लिए भी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो ये भी एक बेस्ट ऑप्शन है। इसमें ये टू ईयर डिग्री कोर्स है और ये अगर आप कर लेते हैं तो यार मुझे लगता है कोई प्रॉब्लम नहीं। यहाँ पे आप बहुत कुछ सीखते हैं, टीचिंग पेडागोजी आपको पता पड़ती है, आपको कैसे पढ़ाना है ये आप सीखते हैं। तो सुन अगर आप net exam की तैयारी कर रहे हैं तो ये भी आपके लिए बहुत अच्छा ऑप्शन बनता है। सुन GATE एग्जाम, बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो कि CSIR NET में अच्छा नहीं कर पाए पर वो GATE एग्जाम अच्छे नंबर से क्वालिफाई कर जाते हैं। तो यार यहाँ पे आप अगर GATE एग्जाम क्वालिफाई करते तो आप आईआईटी से एमटेक कर सकते हैं या फिर आप पीएचडी के लिए अप्लाई कर सकते हैं, मतलब आईआईटी से पीएचडी भी यहाँ पे कर सकते हैं, आपको यहाँ पे स्कॉलरशिप भी मिलती है। तो सुन अगर आप net exam की तैयारी कर रहे हैं तो GATE भी आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन है, मतलब आपको छोड़ने की जरूरत नहीं है। net exam में अच्छा स्कोर नहीं कर पाए तो यार हमारे बस का नहीं है, तो भैया आपके पास ऑल्टरनेट ऑप्शन है यहाँ पे कि यार ठीक है अगर नहीं हो पाया तो यार ये तो ऑप्शन है आपके पास, क्लियर है। तो GATE एग्जाम जो होता है इसमें ये हर साल फरवरी में कंडक्ट होता है, इसमें इसका जो नोटिफिकेशन होता है वो सितंबर में आता है। नेट का जो सिलेबस है वो GATE के साथ 85% मैप करता है। कुछ तीन चार टॉपिक है, इसमें मैं बहुत जल्दी काम करने वाला हूं। हमारे मैथ्स के ऐप पे कुछ सिलेबस के जो पॉइंट टॉपिक्स अलग अलग है, जैसे फंक्शनल एनालिसिस है, टोपोलॉजी है, लेबेग मेजर है, इन पे हम अपने मैथ्स केयर पे काम कर रहे हैं और आपको ये वाले टॉपिक्स भी हमारे एप्लीकेशन पे मिलना शुरू हो जाएंगे। तो GATE भी आपके लिए एक बहुत अच्छा ऑप्शन बनता है। इसका एग्जाम पैटर्न क्या है, इसका कट ऑफ क्या है, इसकी पूरी डिटेल वीडियो मैंने बना रखी है, तो आप यहां पे जाके देख सकते हैं। सो नेक्स्ट बात आती है कि यार ठीक है सर, मेरा GATE एग्जाम भी क्रैक नहीं हो रहा है, सर मेरा net exam भी क्रैक नहीं हो रहा है, सर मैं बीएड भी नहीं करना चाहता हूं, सर मैं तो पीएचडी करना चाहता हूं। बहुत सारी यूनिवर्सिटीज के अंदर पीएचडी एंट्रेंस एग्जामिनेशन निकलते हैं, आप पीएचडी का एंट्रेंस एग्जामिनेशन देके आप पीएचडी ज्वाइन कर सकते हैं। ऐसे काफी सारे स्टूडेंट हैं जो net exam की तैयारी कर रहे हैं और दो या तीन अटेम्प्ट में उनका नहीं हुआ, उन्होंने पीएचडी एंट्रेंस एग्जामिनेशन दिया, पीएचडी एंट्रेंस एग्जामिनेशन को क्वालिफाई करके उन्होंने अपनी पीएचडी शुरू कर दी और पीएचडी के फर्स्ट ईयर या सेकंड ईयर में साथ साथ में पीएचडी भी चल रही है और net exam की तैयारी भी कर रहे हैं और उनका net exam निकल जाता है। देखो यहां पे बताना चाह रहा हूं कि सिर्फ आप net exam पे डिपेंडेंट है तो कहीं ना कहीं आप प्रेशर में रहते हैं कि यार नहीं हुआ तो क्या, पर अगर आपके पास बैकअप ऑप्शन है कि भैया चलो ठीक है साथ में बीएड चल रही है या साथ में आप GATE एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या साथ में आप सेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या साथ में आप पीएचडी कर रहे हैं, तो कहने के आपको थोड़ा सा प्रेशर कम होता है कि चलो ठीक है यार ये नहीं हुआ तो मेरा साल तो नहीं खराब हो रहा, राइट, मैं अपना समय तो नहीं खराब कर रहा हूँ। क्लियर है? तो इसमें मैं आप सभी से कहना चाहता हूं कि अगर आपका NET का सेकंड अटेम्प्ट हो गया है या थर्ड अटेम्प्ट हो गया है, किसी वजह से क्वालिफाई नहीं कर पा रहे, तो आप पीएचडी एंट्रेंस एग्जामिनेशन को क्वालिफाई करके आप पीएचडी ज्वाइन कर सकते हैं। सुन पीएचडी एंट्रेंस एग्जामिनेशन का जो सिलेबस होता है वो ऑलमोस्ट NET का ही होता है और NET के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से ही वहां पे क्वेश्चंस बनते हैं। जो स्टूडेंट net exam की तैयारी कर रहा है वो किसी वजह से NET तो नहीं क्लियर कर पाता है, पर स्टूडेंट पीएचडी एंट्रेंस एग्जामिनेशन आप बहुत इजीली क्वालिफाई कर सकते हैं। आपके कंसेप्ट क्लियर है तो आप इंटरव्यू भी बहुत इजीली क्वालिफाई कर सकते हैं, राइट। तो मैं आप सभी को ये बताना चाह रहा हूं कि आपके पास कहीं ना कहीं एक ऑप्शन होना चाहिए ताकि आप प्रेशर में ना रहो, क्योंकि स्टूडेंट की तैयारी बहुत अच्छी होती है पर वो क्रैक इसलिए नहीं कर पाता है कि कहीं ना कहीं वो प्रेशर रहता है कि यार नहीं हुआ तो क्या, और तीन घंटे में एग्जाम खराब करके आ जाता है, राइट। तो आप सभी से यही कहना चाहता हूं कि अगर आपका स्कोर अच्छा नहीं हो रहा है तो आपको डीमोटिवेट होने की जरूरत नहीं है, आपको फिर लगना चाहिए और साथ साथ में इन ऑप्शन को आप ऑप्ट कर सकते हैं। एक और समस्या यहां पे होती है कि आप एमएससी फाइनल में आए, किसी ने आपको बोला कि यार NET भी कोई एग्जाम होता है, आपने उसको देख के आपने NET का एग्जाम का फॉर्म भर दिया, विदाउट एनी प्रिपरेशन आपने एग्जाम दिया, नहीं हुआ, फिर वापस सेकंड अटेम्प्ट भरा, आपने विदाउट एनी प्रिपरेशन फिर दे दिया, फिर तीसरी बार भी किसी ने बोला आपने फॉर्म भर दिया, फिर भी आपका नहीं हुआ, क्योंकि आप तैयारी नहीं कर रहे हैं, आप सिर्फ फॉर्म भर रहे हैं क्योंकि आपका फ्रेंड भी भर रहा है। तो यार मैं आपको बताना चाह रहा हूं अगर ऐसा कुछ है तो भैया आप मत करिए, क्योंकि net exam आपके बस का नहीं है। इसको विदाउट प्रिपरेशन आप क्रैक नहीं कर सकते, आपको तैयारी करनी पड़ेगी, मेहनत करनी पड़ेगी, किताबों को पढ़ना पड़ेगा, कंसेप्ट्स को क्लियर करना पड़ेगा, तभी आप इस एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं। आप ऐसा नहीं कि आप तुक्का मार के CSIR NET को क्रैक कर सकते हैं। अगर आप मेहनत नहीं कर रहे हैं, खाली फॉर्म भर रहे हैं, आपका चौथा या पांचवा अटेम्प्ट है, भैया छोड़ दीजिए। एक स्टूडेंट मुझे एग्जामिनेशन सेंटर में मिला, जब NET का एग्जाम हो रहा था तब मैं हर बार एग्जाम जब होता है तब इंटरव्यू कंडक्ट करता हूं, वहां जाके बच्चों के फीडबैक लेता हूं। तो एक स्टूडेंट मुझे मिला और मुझे बोलता है कि सर मैंने 2011 में अपनी एमएससी करी है और मैं लगातार net exam दे रहा हूं सर, अभी तक मेरा net exam क्रैक नहीं हुआ। मैंने उससे पूछा कि क्या आप मुझे जानते हैं? बोले नहीं सर मैं आपको नहीं जानता हूँ, मैंने नाम नहीं सुना सर आपका।
तो मैं समझ गया कि मैंने कहा भैया आप खाली एग्जाम का फॉर्म भर रहे हैं, आप तैयारी नहीं कर रहे हैं। अगर आपने तैयारी करी होती तो कहीं ना कहीं मेरा नाम ज़रूर आप सुनते, क्योंकि मैथमेटिक्स फील्ड में मैं CSIR NET, IIT JAM, GATE, CUET PG और जो बीएससी कर रहे हैं, जो बीटेक कर रहे हैं, उन पर काफ़ी सारा कंटेंट अपलोड कर रहा हूं। अगर कोई भी स्टूडेंट यूट्यूब पे CSIR NET ढूंढता है, मेरा वीडियो आपको टॉप में मिलेगा। IIT JAM ढूंढोगे, मेरा वीडियो आपको टॉप में मिलेगा। GATE एग्जाम ढूंढोगे तो मेरा वीडियो आपको टॉप में मिलेगा। अगर आप CUET PG mathematics लिखोगे, मेरा वीडियो टॉप में मिलेगा, राइट। मैं इतना कंटेंट आप लोगों के लिए अपलोड कर रहा हूं। प्लस मैं डेली दो से ढाई घंटे फ्री कंटेंट देता हूं। सुबह हमारी कॉम्बैट सीरीज होती है जो कि मैथ्स के ऐप पे हम लोग फ्री क्लास लेते हैं, जहां पे बच्चों को क्वेश्चन प्रैक्टिस कराते हैं। सुन शाम को मेरा पांच से छह यूट्यूब सेशन होता है, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट होता है। आप यहाँ पे मेरा चैनल देख सकते हैं, वहां पे नए नए क्वेश्चंस मैं कराता रहता हूं। अगर कोई स्टूडेंट खाली फॉर्म भर रहा है और वो तैयारी नहीं कर रहा है और वो बोलता है कि मेरा net exam क्रैक नहीं हो रहा है, तो भैया तुमसे ना हो पाएगा। Without any preparation you can not crack exam. आप छोड़ दीजिए, आप दूसरा कुछ करिए। और जो भी स्टूडेंट किसी से मोटिवेट होके net exam का फॉर्म भर रहे हैं और एग्जाम दे रहे हैं, तो भैया आपके पास दूसरे ऑप्शन है, आप उनको देख लीजिए। आप यहाँ पे यूपीएससी की तैयारी कर सकते हैं, आप एसएससी की तैयारी कर सकते हैं, आप बैंक की तैयारी कर सकते हैं, आप एमबीए कर सकते हैं, आप कुछ और करिए, है ना। क्योंकि आप सिर्फ दूसरों से मोटिवेट होकर आप फॉर्म भर रहे हैं। अब क्या होता है, एक और दुर्भाग्य है यहाँ पे, मतलब क्या बताऊं, हायर एजुकेशन के अंदर जो बच्चा एमएससी मैथमेटिक्स करता है या एमएससी लाइफ साइंस करता है या एमएससी केमिस्ट्री करता है या एमएससी फिजिक्स करता है, पता है कब वो net exam का फॉर्म भरता है? जब उसको लगता है कि हाँ राजस्थान में वैकेंसी निकलने वाली है, एमपी में असिस्टेंट प्रोफेसर की वैकेंसी निकलने वाली, तो मुझे नेट क्रैक करना पड़ेगा। अरे भैया ऐसे थोड़ी होता है यार, मतलब आपका वैकेंसी निकला है और आप net exam भर रहे हो और आप सोचते हो कि मेरा छह महीने में net exam क्रैक हो जाएगा और मैं एग्जाम के लिए एलिजिबल हो जाऊंगा। अगर ऐसे फ्रेंड आपके साथ भी है तो प्लीज मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। प्लीज आपसे निवेदन करता हूं मैं कि इस एग्जाम को क्रैक करना है तो आपको कंसिस्टेंटली मेहनत करनी पड़ेगी। किसी वजह से हो सकता है कि आपका पहला अटेम्प्ट में एग्जाम क्रैक ना हो, कुछ कम मार्क्स से आप रह जाएं क्वालिफाई करने में, तो यार आप वापस से दीजिए। और आपके पास जो बैकअप ऑप्शन मैंने बताया, आप कहीं ना कहीं ये करते रहिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है भैया। अगर आप एमएससी मैथमेटिक्स और आप फ्यूचर में असिस्टेंट प्रोफेसर बनना चाहते हैं तो बीएड करने में कोई शर्म नहीं भैया, मैंने भी कर रखी है, क्लियर है। और अगर आपके पास कहीं ऑप्शन बनता है तो यार पीएचडी एंट्रेंस एग्जामिनेशन भी दीजिए। अगर आपको पीएचडी नहीं करनी है तो भी आप एंट्रेंस एग्जामिनेशन में जरूर अपीयर होइए, आपको कहीं ना कहीं एक्सपीरियंस मिलेगा। और GATE एग्जाम तो जो स्टूडेंट CSIR NET की तैयारी कर रहे हैं भैया आपको तो देना ही चाहिए। और एक और बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आप एमएससी प्रीवियस में है और आप सोच रहे हैं कि सर मुझे net exam की तैयारी करनी है, मैं आपसे निवेदन करूंगा कि आप IIT JAM का फॉर्म भी भरिए। अगर आपका एक साल एमएससी का हो गया और आप IIT JAM क्रैक करते हो और आपके पास ऑप्शन मिलता है, आईआईटी बॉम्बे से एमएससी करने का ऑप्शन मिलता है या आईआईटी दिल्ली से मिलता है, भैया छोड़ दो, एक साल वेस्ट हो जाएगा, कोई चक्कर नहीं है। पर आपको अगर ये ऑप्शन मिल रहा है तो आपको जरूर करना चाहिए। बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो ट्वेल्थ में एक साल ड्रॉप करते हैं, दो साल ड्रॉप करते हैं आईआईटी जेईई को एग्जाम क्रैक करके, वो फिर आईआईटी से अपना बीटेक करते हैं, तो यार आपके पास भी ऑप्शन है। तो अगर आप एमएससी प्रीवियस में हैं और सोच रहे कि net exam की तैयारी कर रहे हैं, मैं निवेदन करूंगा कि आपको IIT JAM का फॉर्म भी भरना चाहिए। और जो स्टूडेंट IIT JAM की तैयारी कर रहे हैं 2024 में, किसी वजह से स्कोर अच्छा ना हो, टेंशन मत लेना, आप एमएससी ज्वाइन करना, साथ में IIT JAM का फॉर्म भी भरो, GATE का भी भरो और CSIR NET का भी भरो। आपके पास दो तीन ऑप्शन है। तो अगर आप देखेंगे तो आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं। आपको ये डिमोटिवेट होने की जरूरत नहीं है कि सर net exam नहीं क्रैक हुआ, अब मैं क्या करूं, घर वाले बोल रहे हैं तू ये कर ले, तू वो कर ले। भैया घर वाले बोलेंगे वो ठीक है, वो उनका एक्सपीरियंस है, पर आप जो करना चाहते हैं जीवन में वो भी इंपॉर्टेंट है। हाँ, अगर आप सेल्फ मोटिवेटेड हैं, आपको लगता है कि सर मेरे को मैथमेटिक्स में इंटरेस्ट है, मैं इस फील्ड में अपना करियर बनाना चाहता हूं, तो यार फिर लग जाओ, कोई दिक्कत नहीं, दो तीन अटेम्प्ट चलेगा, है ना। पर आप लगता है कि यार दूसरे ने मोटिवेट कर दिया ना, ठीक है यार हो गया तो एक ऑप्शन बन जाएगा, तो भैया मत करिए, ये आपके बस का नहीं है। क्लियर है? और विदाउट एनी प्रिपरेशन तो भैया बनता ही नहीं है, आप मत भरिए। मैं मतलब मैं बताना चाह रहा हूं आपको कि जब जिस दिन CSIR NET का एग्जाम हुआ और मैं बच्चों से फीडबैक ले रहा हूं, तो ना कहीं तैयारी कर रहे हो? नहीं सर अभी तो मेरा एमएससी जस्ट कंप्लीट हुआ है और सर मैंने फॉर्म भरा है, मैंने विदाउट एनी प्रिपरेशन फॉर्म भरा। अरे भैया तुम तैयारी करके जाओ ना यार, खाली आप एग्जाम विदाउट एनी प्रिपरेशन कुछ पढ़ा ही नहीं आपने, एग्जाम देने जा रहे हो। बोले सर एमएससी लेवल का हम पढ़ के कभी एमएससी लेवल के जो कंसेप्ट होते हैं और net exam में जो पूछा जाता है उसमें भैया फर्क होता है, समझने की कोशिश करिए। और आप भी ऐसे कोई स्टूडेंट हैं कि सर हाँ मेरे साथ भी ऐसा हुआ, मैं भी net exam देने गया था विदाउट एनी प्रिपरेशन, और आपका क्या एक्सपीरियंस रहा, प्लीज मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। वैसे आप क्या करना चाह रहे हैं, जो मैंने ऑप्शंस बताए कि हाँ सर यार मेरा भी सेकंड अटेम्प्ट है, मेरा अच्छा नहीं हुआ, सर मैं ये ऑप्शन चूज करना चाहूंगा जो आपने मुझे बताया, मुझे ये भी आप कमेंट करके बताइएगा, ताकि जो स्टूडेंट्स यहाँ पे वीडियो देख रहे हैं उनके पास भी कुछ ना कुछ ऑप्शन यहाँ पे समझ में आया उनको, राइट। बाकी अगर आप CSIR NET exam की तैयारी हमारे साथ करना चाह रहे हैं तो सुन CSIR NET का जून 2024 का जो कोर्स है उसकी फीस हमने सिक्स ट्रिपल नाइन कर रखी कुछ पर्टिकुलर डेज के लिए। एंड अगर आप जून एंड दिसंबर का करना चाह रहे हैं तो टेन ट्रिपल नाइन में आपको हमारा कोर्स मिल जाएगा। अगर आप IIT JAM exam की तैयारी करना चाह रहे हैं तो सन 2025 के लिए सिक्स ट्रिपल नाइन, 2026 के लिए आपको टेन ट्रिपल नाइन में हमारा कोर्स मिल जाएगा। यहाँ पे लाइव रिकॉर्डेड पीडीएफ डीपीपी बहुत कुछ देता हूं मैं, है ना। इसमें मैं डेली 5 से 6 घंटे क्लासेस लेता हूं, जहां पर स्टूडेंट्स को कहीं ना कहीं हम कंसेप्ट क्लियर करने की कोशिश करते हैं। इसमें हमारी एक बुक है जो कि शॉर्ट नोट्स बुकलेट है। अगर आप CSIR NET, IIT JAM, CUET PG, GATE, PhD entrance examination, PGT, TGT किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, ये 249 की बुकलेट, इसको ले लीजिए, आपको बहुत हेल्प मिलने वाली है। सुन ये हमारी जो बुक्स है ये अमेजॉन फ्लिपकार्ट पे अवेलेबल है, कॉम्बैट सीरीज की क्वेश्चन प्रैक्टिस करने के लिए बहुत अच्छी बुक है। सुन ये हमारी बुक है जो कि CSIR NET और IIT JAM पे, जहां पर PYQs आपको मिल जाएंगे, साथ साथ में कुछ और नए क्वेश्चंस भी यहाँ पे मिल जाएंगे विद the short trick. सुनिए हमारा टेलीग्राम, इसको ज्वाइन कर लीजिए, हमारे क्लासेस के अपडेट्स मिलते रहते हैं। अगर आप मैथ्स केयर ऐप पे हमारा सब्सक्रिप्शन लेना चाह रहे हैं तो कैसे लेना है, इसका वीडियो यहाँ जाके मिल जाएगा। सुन शाम को 5 से 6 में एक फ्री सेशन लेता हूं, उसकी प्लेलिस्ट आपको यहाँ जाके मिल जाएगी। इस यहाँ जाके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, यहाँ पे जाके ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। हमारा जो मैथ्स केयर ऐप है ये एंड्रॉइड एंड आईओएस पे अवेलेबल है। जो भी मैंने वीडियोस बताए उन सबके जो लिंक्स हैं वो आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएंगे। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, thank you, bye.